हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे HP GK के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मेनली प्रीवियस HPPSC Shimla और HPSSC Hamirpur के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स, इन क्वेश्चंस के मैं आपको जितने भी आंसर बताऊंगा वो फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग ही बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, आपने क्या करना है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स ज़रूर बना लेने हैं क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि आपके अब जो एग्ज़ाम होंगे वो HPPSC Shimla द्वारा कंडक्ट किए जाने हैं, तो उसके पॉइंट ऑफ व्यू से अब आपका जो लेवल होगा वो थोड़ा इंक्रीज़ भी हो सकता है, डिफ़िकल्ट लेवल भी हो सकता है थोड़ा। तो हम उसके पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़े क्वेश्चन डिफ़िकल्ट लेवल के भी डिस्कस करेंगे ताकि ताकि आपको आने वाले एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित हों। जो प्रीवियस हमने HPSSC Hamirpur के क्वेश्चन जो प्रीवियस डिस्कस किए थे वहाँ से भी आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आपने ये नहीं सोचना कि आप पूरा पैटर्न या सिलेबस चेंज हो जाएगा, लेकिन वो क्वेश्चंस भी आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 41 में बोला गया कि in which month is Sair festival is celebrated. तो जो सैर फेस्टिवल है वो किस महीने में मनाया जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 41 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, सितंबर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। सैर फेस्टिवल जो है वो सितंबर महीने में मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स, आपने इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स जरूर बना लेने हैं क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। अगला प्रश्न है, which Raja of Kahlur princely state shifted the capital of his state from Sunhani to Bilaspur. तो बिलासपुर के किस राजा ने, कहलूर रियासत के किस राजा ने अपनी राजधानी को सुनहानी से ले सुनहानी से बिलासपुर स्थानांतरित किया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 42 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, सी है, दीपचंद जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। दीपचंद ने सोलह सौ चौवन में, कब? 1654 में, ये आपने याद रखना है, दीपचंद ने सोलह सौ चौवन ईस्वी में अपनी राजधानी सुनहानी से बदलकर व्यास गुफा के पास बिलासपुर में स्थानांतरित की और बिलासपुर शहर की जो स्थापना थी वो सोलह सौ चौवन में ही दीपचंद चंदेल ने की थी। ये आपने याद रखना है। दीपचंद ने धौलरा महल जो है, धौलरा महल का निर्माण करवाया। ये आपसे क्वेश्चन में पूछ सकते हैं, धौलरा महल कहाँ है? ये धौलरा महल जो है वो बिलासपुर में है। दीपचंद ने धौलरा महल का निर्माण करवाया। दीपचंद ने राजा को जय देवा, राणा को राम राम और मियाँ को जय जय जैसे अभिवादन प्रथा जो थी वो शुरू करवाई थी। ये आपने याद रखना है। राजा दीपचंद को नादौन में सोलह सौ सतासठ ईस्वी में कांगड़ा के राजा ने भोजन में विष देकर मरवा दिया था। ये आपने याद रखना है।
राजा दीपचंद को नादौन में सोलह सौ सतासठ ईस्वी में कांगड़ा के राजा ने भोजन में विष देकर, जहर देकर मरवा दिया था। ये भी आपने याद रखना है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है। बिलासपुर के राजा दीपचंद ने अपनी राजधानी सुनहानी से बदल कर बिलासपुर स्थानांतरित की थी और बिलासपुर शहर की जो स्थापना थी वो सोलह सौ चौवन ईस्वी में दीपचंद चंदेल ने की थी। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, at which place in Kangra district of Himachal Pradesh is Jakhni Devi temple. तो जखनी देवी टेम्पल जो है वो वो कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में कहाँ पर है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, चांदपुर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के चांदपुर में जखनी देवी मंदिर जो है वो स्थित है। अगले प्रश्न में चलते हैं, in which district of Himachal Pradesh is Khokhan sanctuary. तो खोखन वन्य जीव अभ्यारण्य जो है वो किस डिस्ट्रिक्ट में है? क्वेश्चन नंबर चौतालीस का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, कुल्लू जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। खोखन वन्य जीव अभ्यारण्य जो है वो कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में है, ये आपने याद रखना है। इसका जो एरिया है वो कितना है? वो चौदह वर्ग किलोमीटर है। ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ सकते हैं, कितना है? चौदह वर्ग किलोमीटर जो है वो खोखन वन्य जीव अभ्यारण्य का क्षेत्रफल है। उसके बाद बात करते हैं इसकी जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी? वो छब्बीस फरवरी उन्नीस सौ चौवन को हुई थी। ये आपने याद रखना है, छब्बीस फरवरी उन्नीस सौ चौवन को खोखन अभ्यारण्य की स्थापना हुई थी। इसका जो एरिया है वो चौदह वर्ग किलोमीटर है, डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है। ये ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव में बोला गया है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव में बोला गया है कि who gave the title of Pahari Gandhi to Shri Baba Kanshiram. तो पहाड़ी गांधी बाबा कांशीराम को पहाड़ी गांधी की जो टाइटल था, उपाधि जो थी वो किसके द्वारा दी गई थी? ये क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार हमने ये क्वेश्चन डिस्कस किया है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, पंडित जवाहरलाल नेहरू जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने सर्वप्रथम सबसे पहले बाबा कांशीराम जी को पहाड़ी गांधी की संज्ञा दी थी, टाइटल दिया था। अब थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं पहाड़ी गांधी बाबा कांशीराम जी के बारे में। तो आपको पता होगा बाबा कांशीराम जी का जो जन्म था वो ग्यारह जुलाई ग्यारह जुलाई अठारह सौ बयासी को कांगड़ा जिला के डाडासीबा के गुरनक्कड़ी गांव में हुआ था। उन्नीस सौ दो में स्वाधीनता संग्राम में ये कूद पड़े थे। उन्नीस सौ सैंतीस में गदड़िया जनसभा में पंडित नेहरू ने इन्हें पहाड़ी गांधी का नाम दिया। सरोजनी नायडू ने इन्हें पहाड़ी बुलबुल कहकर संबोधित किया। ये अलग क्वेश्चन है, ये आपने याद रखना है। पहाड़ी बुलबुल कहकर जो संबोधित किया था बाबा कांशीराम जी को, वो सरोजनी नायडू जी ने कहा, ने पहाड़ी बुलबुल कहकर संबोधित किया था, जबकि पहाड़ी गांधी का जो नाम था वो गदड़िया जनसभा में पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने दिया था।
1943 में इनकी मृत्यु हो गई थी बाबा कांशीराम जी की। भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव को फांसी मिलने के बाद आज़ादी तक इन्होंने काले कपड़े धारण करने का प्रण लिया था, ये भी आपने याद रखना है। बाबा कांशीराम जी ने भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव को फांसी मिलने के बाद आज़ादी तक इन्होंने काले कपड़े धारण करने का प्रण लिया था, ये भी आपने याद रखना है। ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा के डाडा सिबा के गुरनक्कड़ गांव से ये संबंधित थे। उनका जन्म गुरनक्कड़ में हुआ था, डाडा कांगड़ा जिले के डाडा साहिब डाडा डाडा सिबा के गुरनक्कड़ गांव में हुआ था, ये भी आपने याद रखना है। इन्हें पहाड़ी गांधी की जो संज्ञा दी थी, टाइटल जो था वो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने दिया था, जबकि पहाड़ी बुलबुल जो था वो सरोजनी नायडू ने कहा था। क्वेश्चन नंबर 46 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 46 में बोला गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Minjar fair is celebrated in which district of Himachal Pradesh. तो जो मिंजर <coughs> मिंजर मेला है, मिंजर मेला है वो हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में मनाया जाता है, ये क्वेश्चन जो है कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो मिंजर मेला आपको पता होगा ये चंबा डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। मिंजर मेला जो है आपको पता है ये अंतर्राष्ट्रीय मेला है, ये चंबा डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है। ये ये मेला जो है वो ये मेला जो है वो साहिल बर्मन ने आरंभ करवाया था। इस मेले में वरुण देव की पूजा होती की जाती है, ये आपने याद रखना है। इस मेले में किसकी पूजा की जाती है? वरुण देव की पूजा की जाती है। अगस्त महीने में मनाया जाने वाला ये मेला अंतर्राष्ट्रीय मेला है, ये भी आपने याद रखना है। तो Minjar fair is celebrated in Chamba district of Himachal Pradesh. Sahil Barman ने ये मेला आरंभ करवाया था। इस मेले में वरुण देव की पूजा होती है, ये भी आपने याद रखना है। क्वेश्चन पूछ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 97 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 97 में बोला गया है कि which is the oldest hydro electric project in Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश का सब हिमाचल प्रदेश में सबसे पुरानी जल विद्युत परियोजना जो है वो कौन सी है? ये क्वेश्चन भी कई बार हमने डिस्कस किया है। तो हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश में जो सबसे पुरानी जल विद्युत परियोजना है वो कौन सी है? क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, शैनन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। शैनन जो है वो हिमाचल प्रदेश में सबसे प्राचीन सबसे पुरानी जल विद्युत परियोजना है। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब थोड़ा हम इसके बारे में डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। शानन परियोजना जो है वो किस डिस्ट्रिक्ट में है ये आपको पता होगा, ये मंडी डिस्ट्रिक्ट में है। कहाँ पर है? मंडी डिस्ट्रिक्ट में है ये, मंडी डिस्ट्रिक्ट में जोगिंदर नगर में ये स्थित है, ये आपने याद रखना है। और इसकी जो टोटल कैपेसिटी है वो 110 मेगावाट है, ये भी आपको पता होना चाहिए। शानन जल विद्युत परियोजना की जो कैपेसिटी है वो 110 मेगावाट है। और ये एक इम्पोर्टेंट बात है, ये आपने नोट कर लेना है, ये जो है वो पंजाब गवर्नमेंट के अंडर आती है। शा, <coughs> शानन हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है, शानन जल विद्युत परियोजना जो है वो किसके अधीन है? ये पंजाब सरकार के अंडर आती है।
पंजाब राज्य विद्युत बोर्ड द्वारा निर्मित पंजाब के अधीन है। मंडी जिले के जोगिंद्र नगर में स्थित ये हिमाचल प्रदेश में बनी जल विद्युत परियोजना है, जो 1932 में ब्यास की सहायक नदी रीना नदी पर बनी थी, जिसे उहल खड्ड भी कहते हैं। ये बनी कब थी आपको पता होगा, 1932 में ये ब्यास की सहायक नदी रीना नदी पर बनी थी। रीना नदी पर बनी थी, जिसे उहल खड्ड भी कहा जाता है। किसे? रीना नदी को उहल खड्ड भी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। Shannon hydro electric project is located in Himachal Pradesh. किस डिस्ट्रिक्ट में है? मंडी में है। 110 मेगावाट इसकी कैपेसिटी है। और ये किस स्टेट के अंडर आती है? तो ये पंजाब गवर्नमेंट के अंडर आती है, ये भी आपने याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 48 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 48 में बोला गया है कि what who was the first lieutenant governor of Himachal Pradesh. Himachal Pradesh के प्रथम उपराज्यपाल जो थे वो कौन थे? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 48 का जो राइट आंसर है, क्वेश्चन नंबर 48 का जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, मेजर जनरल हिम्मत सिंह जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। मेजर जनरल हिम्मत सिंह जो थे वो हिमाचल प्रदेश के प्रथम उपराज्यपाल थे, प्रथम लेफ्टिनेंट गवर्नर थे। अब यहाँ से थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। जैसे आप इसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि प्रथम मुख्य आयुक्त कौन थे, वो एन सी मेहता थे। प्रथम उप मुख्य आयुक्त जो थे वो श्री ई पी मून थे। प्रथम उपराज्यपाल तो हमने डिस्कस कर लिया, मेजर जनरल हिम्मत सिंह थे। प्रथम मुख्यमंत्री जो थे वो यशवंत सिंह परमार थे। और प्रथम राज्यपाल जो थे वो एस चक्रवर्ती थे। प्रथम महिला राज्यपाल जो थी वो श्रीमती शीला कौल थी, ये आपने याद रखना है। और प्रथम मुख्य न्यायाधीश जो थे वो न्यायमूर्ति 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 हमीदुल्ला बेग थे। प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश जो थे वो श्रीमती लीला सेठ थी। प्रथम विधानसभा अध्यक्ष जो थे वो जयवंत राम थे, ये आपने याद रखना है। और प्रथम विधानसभा उप उपाध्यक्ष जो थे वो श्री कृष्ण चंद्र थे। प्रथम मुख्य सचिव के एल मेहता और प्रथम विधानसभा सचिव जो थे सचिव जो थे वो श्री एन सी नंदी थे। प्रथम लोकायुक्त श्री न्यायमूर्ति टी वी आर टाटाचारी थे, ये भी आपने याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, मेजर जनरल हिम्मत सिंह जो थे वो हिमाचल प्रदेश के प्रथम उपराज्यपाल थे, लेफ्टिनेंट गवर्नर थे। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 49 में बोला गया है कि which lake is is the source of Parvati river. ये जो क्वेश्चन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सी झील जो है वो कौन सी झील है जो जिसका जो सोर्स है, उद्गम स्थान है वो पार्वती नदी से होता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर 49 का जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, मानतलाई झील जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये किस डिस्ट्रिक्ट में है ये भी आपको पता होना चाहिए। मानतलाई झील जो है वो कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में है। इसकी जो ऊंचाई है वो 4116 मीटर है। कितनी है? 4116 मीटर की ऊंचाई पर स्थित ये झील जो है, इस झील से पार्वती नदी निकलती है।
जो पार्वती नदी है वो किस झील से निकलती है? वो मानतलाई झील से निकलती है, कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में है। चार हज़ार एक सौ, चार हज़ार एक सौ सोलह मीटर जो है इसकी ऊंचाई है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। जैसे यहाँ से डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं, जो सुखासर झील है ये कहाँ पर है? ये मंडी में है। कहाँ पर है? ये मंडी डिस्ट्रिक्ट में है, ये आपने याद रखना है। कराली झील जो है, कराली झील जो है वो डिस्ट्रिक्ट शिमला में है और चंद्रताल झील जो है वो लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है। ये आपने याद रखना है। सुखासर झील मंडी में है, कराली झील जो है वो शिमला में है, चंद्रताल झील जो है वो आपकी लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी पे चलते हैं। Where is Angora rabbit farm in Kangra district of Himachal Pradesh. तो कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में कहाँ अंगोरा खरगोश प्रजनन केंद्र है, अंगोरा रैबिट फार्म है, कहाँ पर है? कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में। क्वेश्चन नंबर पचास का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, कंदवाड़ी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, question number question number fifty one पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन में बोलेंगे कि who founded the Nurpur princely state. तो नूरपुर रियासत की जो स्थापना थी वो किसके द्वारा की गई थी? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, जेठपाल जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। जेठपाल ने नूरपुर रियासत की स्थापना की थी। ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का <coughs> राइट आंसर है। अब थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। नूरपुर का जो प्राचीन नाम था वो धुमेरी था। नूरपुर राज्य की पुरानी राजधानी पठानकोट थी। अकबर के समय नूरपुर के राजा वासुदेव ने राजधानी पठानकोट से नूरपुर बदली थी, ये भी अपने याद रखना है। प्राचीन काल में नूरपुर और पठानकोट औदुम्ब औदुम्बर क्षेत्र के नाम से जाना जाता था। नूरपुर रियासत के राजाओं के वंशज का नाम पठानिया था, जो कि पैठान शब्द से उत्पन्न हुआ है। जेठपाल ने इसकी जो नूरपुर राज्य की जो स्थापना थी वो चंद्रवंशी दिल्ली के तोमर राजपूत जेठपाल ने की थी। कब की थी? एक हज़ार ईस्वी में की थी, एक हज़ार ईस्वी में की थी। अगले प्रश्न में चलते हैं। In which region Himachal Pradesh is Darati pass. तो दराती पास जो है वो किस डिस्ट्रिक्ट में है? क्वेश्चन नंबर फोर्टी फिफ्टी टू का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, चंबा जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री पे चलते हैं। Which of the following glaciers located in the Chandra valley of Lahaul. तो कौन सा ग्लेशियर जो है वो लाहौल की चंद्रा घाटी में है? क्वेश्चन नंबर तिरपन का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, बड़ा शिगड़ी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। बड़ा शिगड़ी जो है वो लाहौल की लाहौल की चंद्रा घाटी में है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा कि शिगड़ी क्या है, तो शिगड़ी ग्लेशियर को स्थानीय भाषा में शिगड़ी कहा जाता है, ये भी आपने याद रखना है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, बड़ा शिगड़ी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। बड़ा शिगड़ी जो है वो हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ग्लेशियर है जो लाहौल स्पीति में स्थित है। इस ग्लेशियर की जो लंबाई है वो 25 किलोमीटर है, ये भी आपको पता होना चाहिए। और इस ग्लेशियर से चंद्रा नदी को पानी मिलता है। इस ग्लेशियर से चंद्रताल झील बनी है। चंद्रताल झील जो है वो भी बड़ा शिगड़ी ग्लेशियर से ही बनी है। क्वेश्चन नंबर 54 पे चलते हैं। With which ancient sage is Renuka lake of Sirmaur district of Himachal Pradesh associated. तो ये किससे संबंधित है? आपको पता होगा जो रेणुका झील है सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में वो किससे संबंधित है। क्वेश्चन नंबर चौवन का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, परशुराम जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है near which town of Mandi district is Machhiyal lake. तो मंडी डिस्ट्रिक्ट में मछियाल लेक किस शहर के किनारे है? क्वेश्चन नंबर पचपन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, जोगिंद्र नगर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स पे चलते हैं। In which year in which year was mountaineering institute set up near Manali. तो मनाली में जो माउंटेनियरिंग पर्वतारोहण संस्थान था वो संस्थान जो था वो किस वर्ष सेटअप हुआ था, एस्टेब्लिश्ड हुआ था? क्वेश्चन नंबर छप्पन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, उन्नीस सौ इकसठ जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है when were Hamirpur and Una district carved out of Kangra district. तो कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट से हमीरपुर और ऊना कब अलग हुए थे? क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, सॉरी क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, उन्नीस सौ बहत्तर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है which raja of Bushahr princely state helped Tibet in the Tibetan Ladakh Mughal war around sixteen eighty one AD. तो किस राज बुशहर के किस राजा ने हेल्प की थी तिब्बत की, इन किसमें की थी? तिब्बत लद्दाख मुगल जो वार हुआ था युद्ध में सोलह सौ इक्यासी में किसने उनकी सहायता की थी? क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए राजा केहरी सिंह जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है who was the first non Congress chief minister of Himachal Pradesh. तो गैर कांग्रेसी प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे हिमाचल प्रदेश के? क्वेश्चन नंबर उनसठ का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी बी है, शांता कुमार जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर साठ पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर साठ में बोला गया है कि in which princely state did the Prajamandal leaders launch the Bhai Dona Pipe Do movement around nineteen thirty nine. तो according to according to final answer की इस क्वेश्चन का जो इस क्वेश्चन को इनवैलिड बताया गया है, तो इस क्वेश्चन को हम स्किप कर देते हैं। अगला प्रश्न है which one of the following temples is in pagoda architectural style. तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, हिडिंबा देवी मना मनाली में जो मंदिर है वो आपका पैगोडा शैली में बना हुआ मंदिर है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्सटी टू पे चलते हैं। Which of the following raja of Nurpur transferred its capital from Pathankot to Dhameri. तो ये क्वेश्चन अभी मैंने थोड़ी देर पहले ही डिस्कस किया है। तो किस राजा ने अपनी राजधानी को पठानकोट से धमेरी यानी कि नूरपुर स्थानांतरित किया था? नूरपुर का प्राचीन नाम जो था वो धमेरी था। तो क्वेश्चन नंबर बासठ का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, वासुदेव जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। <coughs> अगला प्रश्न है कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. आपने बताना है कि इसमें से कौन सी जो स्टेटमेंट है जो वो इनकोरेक्ट है। तो इसका मैं डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 63 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, 2 एंड 3 जो है ये दोनों स्टेटमेंट जो हैं वो गलत हैं। बाकी the Sutlej river enter Shimla district at Barhal in Rampur tehsil. तो सतलुज नदी जो है वो शिमला डिस्ट्रिक्ट में बड़हल रामपुर तहसील में से बड़हल से शिमला डिस्ट्रिक्ट में प्रवेश करती है। बाकी ये जो दो स्टेटमेंट्स हैं ये गलत हैं। क्वेश्चन नंबर 64 पे चलते हैं। Which of the following statements is correct. तो करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। क्वेश्चन नंबर 64 का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी है, नन ऑफ द अबव जो है कोई भी स्टेटमेंट जो है वो उस दोनों जो गलत हैं, तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है Himachal Pradesh University has adopted which of the following as its academic robes for the convocation. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 65 का वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, लोहिया एंड पहाड़ी कैप जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है in which of the following valleys the janwar with doctor is called to find out whether the body should be burnt, withered और कट इनटू पीसेस। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, स्पीति वैली जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इस वीडियो को ये लास्ट क्वेश्चन है, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. तो आपने बताना है कि इसमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। तो क्वेश्चन नंबर 67 का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, सेकंड स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल ठीक है। Giur is the leader whose footsteps are followed by the dancers. ये स्टेटमेंट ठीक है, बाकी ये स्टेटमेंट फर्स्ट और थर्ड जो हैं वो गलत हैं। तो ऑप्शन नंबर बी सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने HP GK के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए जो प्रीवियस HPSSC हम HPSSC और HPPSC के एग्जाम में ही और हाई कोर्ट क्लर्क के एग्जाम में भी ये क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स इन क्वेश्चंस के अपने शॉर्ट फॉर्म में नोट्स जरूर बना लेने हैं क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप HP TET की तैयारी भी कर रहे हो तो इसके लिए भी मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है जिसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो। वहां पर आपको HP TET के रिगार्डिंग 150 प्लस वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो थैंक यू फ्रेंड्स।